हेलो एब्रीवन, वेलकम टू आर चैनल एंसी यार्टी सिक्षर, आप्रभावी मिश्रा, ये हम सभी देशवासियों के लिए बहुत गर्ब की बात है कि पूरे वर्ड में जो 12 मेगा डाइवरसिटी कंट्रीज हैं उनमें से हमारा इंडिया 6th पोजीशन पे आता है क्योंकि यहां पे एशिया के कुछ rarest species पाई जाती है और कई सारी जो globally threatened species हैं वो इंडिया में पाई जाती है तो इसलिए ये बाइवरसिटी के लिए rich country है तो ये जो ये organism हैं ये जो ये plants हैं इनके लिए बहुत बड़ा threat है जो deforestation हम लोग करते हैं जो हमारी activities है ये उन्हें बहुत जादा harm पहुचा रही है आए हम देखते हैं कि deforestation क्या होता है deforestation d means remove करना और forestation means जो forest है नाम से ही हमें पता चम रहा है जो forest है उन्हें remove करना ठीक है clearing of forest and using that land for other purposes जो forest है जो उसमें trees होते हैं उनको काटते जाना काटते जाना और उस land का किसी other purpose के लिए use करना अब वो purpose क्या क्या हो सकते है procuring land for cultivation cultivation के लिए हम उस land का use करते हैं इतनी जो population बढ़ती जा रही है तो उसकी जो food की demand है वो भी बढ़ती जा रही है तो उस increasing population को food provide कराने के लिए हमें cultivation के लिए land चाहिए ना तो इसलिए हम forest को कट करते हैं building houses and factories यह भी हमें पता है कि houses और factories बनाने के लिए पेड कितनी भारी मत्रा में काटे जाते हैं making furniture और using wood as fuel तो यह भी बहुत important reason है some natural causes of deforestation और कुछ natural cause भी होते हैं जैसे forest fires जंगलों में जो आग लग जाती है जिसे हम दावा नल खहते तो उसमें भी पूरा पूरा forest तबाह हो जाता है and severe droughts जो सूखा पढ़ जाता है एक बड़े लेवल पे तो वो उसकी वज़े से भी सब जंगल तबाह हो जाते हैं तो अब यह जो यह इतना जादा लेवल पे जो deforestation हो रहा है इसके consequences क्या है आए देखते हैं deforestation increases the temperature and pollution level on earth हम जानते हैं कि यह जो trees होते हैं यह air pollution noise pollution इनहें कम करने में बहुत ही जादा हमारी help करते हैं है ना तो अब अगर forest ही नहीं रहेंगे पेड ही नहीं रहेंगे तो pollution का level अर्थ पर बढ़ जाएगा और साथ ही साथ temperature भी अर्थ का increase हो जाएगा pollution बढ़ेगा तो temperature भी increase होगा it increases CO2 CO2 means carbon dioxide carbon dioxide in the atmosphere which causes global warming देखिए हम पता है कि जो plants होते हैं जो भी carbon dioxide हम लोग exhale करते हैं सांस लेने के दौरान हम oxygen लेते carbon dioxide निकालते तो उस carbon dioxide को plants ले लेते हैं और वो light की presence में जब sunlight होती है sunlight के presence में अपना फूड बनाते हैं अब जब plants नहीं रहेंगे तो CO2 को कौन एब्सॉब करेगा जब CO2 को कोई एब्सॉब करने वाला नहीं रहेगा तो atmosphere में carbon dioxide का level बहुत जादा बढ़ जाएगा और जिससे हमारी जो अर्थ है उसका temperature बहुत जादा increase हो जाएगा और वो global warming cause करता है जिसके बारे में हमने पिछले चैक्टर में detail में पढ़ा था अब हम देखते हैं कि और क्या-क्या परिणाम हो सकते हैं deforestation के बेटा यह बहुत important है आप इन्हें जरूर लिख लीजे यह आपके जो exercise में question answers है उन्हें अगर आप इन्हें समझ लेते हैं अच्छे से तो groundwater level also get lowered जो groundwater है उसका भी level गिर जाएगा कैसे अब हमें पता है आप किसी bare ground जो होता है वहाँ पानी डाल कर देखे वह क्या होता है वह पूरा का पूरा पानी बह जाएगा अगर वहाँ पे घास हैं ट्रीज हैं प्लांट्स हैं तो वहाँ पे पानी रुख जाता है और जब एक जगे पे पानी रुखेगा तभी तो वह जमीन के अंदर जाएगा और वह groundwater level increase करेगा है ना deforestation disturbs balance in nature हमने क्या फढ़ा कि सारे के सारे जो plants है जो animals है वह आपस में एक दूसरे से interconnected हैं तो अब अगर plants नहीं रहेंगे तो जो ecological balance है वो पूरा disturb हो जाएगा many species of animals and plants become threatened or extinct due to it deforestation की वज़े से अब देखे हमने जंगल काट दिये जंगल जो है वो कई सारे animals का घर है अब हम उनसे उनका घर छीन लेंगे तो वो खत्रे में आ जाएंगे ना अब वो कहां जाएंगे कहां रहेंगे उनको खाना पानी कहां से मिलेगा तो वो endangered हो जाते हैं यानि गायब ही हो गए हैं अब उनकी species अब उनकी प्रजाती हमारी अर्थ पर बची ही नहीं है ऐसी भी कई सारी species है तो आप समझ सकते हैं कि deforestation से कितना बड़ा खतरा है अब देखें ये रेंफॉल को भी अफेट करते हैं और ये सौइल की फर्टिलीटी को भी घटा देते हैं फर्टिलीटी हमें पता है कि जो humus है वो या जो fertile layer है स्वाइल की वो कैसे बनती है जब earth पर organic matter जैसे कि leaves हैं या animals हैं, plants हैं वो गिरते हैं तो वही decompose होकर के humus बनते हैं जाकर के और वो soil की fertility के लिए responsible होता है अब जब plants ही नहीं रहेंगे तो humus कैसे बनेगा तो ये soil की fertility को भी decrease करते हैं there will be increased chances of natural calamities calamities का मतलब होता है आपदाएं such as floods and droughts अब ये जो है ये natural जो आपदाएं होती हैं उनको cause करते हैं जैसे कि मैंने बताया बार, सूखा अब आपको ये लग रहा होगा एक तरफ में बता रहे हूं कि ये rainfall गटा देते हैं दूसरी तरफ मैंने कहा कि ये बार लेकर आत आते हैं तो ये कैसे possible है देखे सबसे पहलें समझ लेते कि बार कैसे आती है अगर पेड नहीं रहेंगे तो बार कैसे आईगी ये हमारी अर्थ है ठीक है और ये है Sun ऐसे आप समझ लीजे कि ये Sun है इससे जो rays आती है Sun की वह हमारी अर्थ रिफ्लेक्ट कर देती है वापस य अब इधर देखें यह जो हमारी अर्थ का एक्मोस्फियर है यहां पर सियो टू बढ़ गई यह पूरा यह सियो टू हो गई ठीक है अब जो Sun की जो हीट आई उसको सियो टू ने रिफ्लेक्ट नहीं होने दिया कार्बन डैसाइड ने उसे अब्सॉब कर लिया जब यहीट इनर्जी पूरी एब्सॉब करती जा रही है लेकिन वह वापस नहीं जा रही है जब यह एब्सॉब करती रहेगे और यह हमारे एक्मोस्फियर में तो हमारे अर्थ के एक्मोस्फियर का टेम्टेचर बहुत जादा बढ़ जाएगा ना और इसी की वज़े से ग्लोबल वा बढ़ जाता है जिसकी वज़े से बाहरा जाती है अब सूखा कैसे आता है भाई अब जब यह रेनफॉल को घटा रहे हैं तो जाहिसी बात है वहां पर सूखा आएगा है ना ब्रॉट आएगा तो रेनफॉल कैसे घटी है प्लांट क्या करते हैं सॉइल से वाटर को है और वही वाटर जो प्लांट्स की लीव्स होती है उन से ट्रांसपारेशन के थूट वह वपर की फॉर्म में एट्मॉस्फियर में चला जाता है नहीं जैसे यह प्लांट की तो वही बारिश होकर के कंडेंसेट होंगी मतलब वह वह वाटर द्रॉप्स नीचे आएंगी बारिश के में जब पेड नहीं रहेंगे तो administration कहां से होगा वेपर के फोँम में पानी ऊपर कैसे जाएगा वो नहीं जा पता है न इतना जाधा मातरा में ऑशन होगयरा है वहांसे थोड़ा थोड़ा evaporation होगा लेकिन सबसे जादा plants के तूरू जाता है उपर transpiration में, तो जब transpiration ही नहीं हो पाएगा, लो पानी है, वह ऊपर नहीं जा पाएगा है ना, वीपर के फर्म में, और जब उपर ही नहीं जा पाएगा तो वह ऊपर condensate होकर के, रेण के रूप में नीचे कैसे आएगा तो यह पूरी जो water cycle है जो मैंने आपको समझाई थी पहले तो यह water cycle को ही disturb कर देता है पूरी तरीके से मैंने आपको geography के chapter number 2 में water cycle आपको समझाई थी तो जब water cycle disturb हो जाती तो उसकी वज़े से rainfall decrease हो जाती है It decreases water holding capacity of the soil जो plant होते हैं उनकी जो roots होती है वो soil को बांदे रखती है है ना soil को बहने नहीं देती है तो उससे soil की जो water holding capacity है वो भी increase होती है जब plants नहीं रहेंगे तो water holding capacity decrease हो जाती है fewer trees result in more soil erosion आपने देखा है कि जो bare ground होते हैं वहाँ पे soil erosion बहुत जादा होता है जिसे पानी आया या तेज हवा आये तो मिट्टी उसी के साथ बह गई या उड़ गई तो मिट्टी का कटान बहुत जादा होता है it causes desertification यह desert में जो fertile land है उसे desert में convert कर देना यही होता है desertification forest जब नहीं होंगे तो desertification हो जाता है कैसे होता है अभी हम process को समझेंगे इसके अलावा और में बहुत सारे points हैं जो हम लिख सकते हैं अब जैसे जो हमारी प्राण वायू है oxygen वो हमें कहां से मिलती है यह भी आप लिख सकते हैं plants हमें कितने सारे plant products मिलते हैं न मतलब कोई number ही नहीं है unlimited plant products हम लोग use कर रहे हैं अभी present time में है न तो वो सब हमें नहीं मिल पाएंगे desertification it occurs due to soil erosion or drought soil erosion मतलब जो fertile layer है soil की जो उपरी layer है उसका उड़ जाना है उसका कटान ठीक है पानी की वज़े से या air की वज़े से और drought means सूखा जहां बारिश जादा नहीं होती है वहां पर drought होता है तो यह reason है इनकी वज़े से desertification होता है अब क्या होता है the removal of the top layer of soil exposes the lower hard and rocky layers जब top layer soil की उड़ जाएगी जो की क्या होती है fertile layer होती है तो अंदर की जो hard and rocky layer होती है वह बचेगी this soil has less humus और उस soil में या तो बहुत ही कम humus होता है या फिर बिल्कुल भी humus नहीं होता है और वह बहुत कम fertile होती है यह भी कई बार वह infertile होती है पूरी तरीके से चीक है gradually the fertile land gets converted into desert और दीरे दीरे वह जब उसकी fertility गिरती चली जारी गिरती चली जारी है तो दीरे दीरे desert में convert हो जाता है रेगिस्तान में बदल जाता है जैसे राजस्तान में है ना तो यही जो process है इसे हम desertification कहते हैं और एक होता है कि deforestation से infiltration rate reduce हो जाती है अब infiltration क्या होता है बेटा जो जो soil है ना उससे जैसे यह soil है ना तो यहां पर पानी है इसका अंदर इस water का अंदर ground water में movement ground water क्या होता है जो अंदर rocks होती है या जो भी अंदर soil की जो layers होती है उसके अंदर पानी जो अकसर क्या होता है जो rocks में भी वो पानी store हो जाता है तो वही होता है ground water तो अर्थ की जो सर्फेस है उससे पानी का अंदर जाना ग्रांड वाटर में जाना ये वाटर का जो मूवमेंट है इसी गोई हम इन्फिल्ट्रेशन कहते हैं जब प्लांट्स नहीं होते तो इन्फिल्ट्रेशन रेट भी रिड्यूस हो जाती है